Welcome to E Gyan. चलिए हम लोग सुपरपोजिशन थ्योरम पे एक न्यूमेरिकल सॉल्व करके देखते हैं। देखिए क्वेश्चन क्या दिया हुआ है। हमसे बोला गया है use superposition theorem to find voltage V in the network. देखिए इस नेटवर्क में इस 30 ओम रेजिस्टेंस के अक्रॉस वोल्टेज है वी जो हमको फाइंड करना है। यहाँ पर हमारे पास दो इंडिपेंडेंट सोर्सेज हैं और एक डिपेंडेंट सोर्स है। ये डिपेंडेंट सोर्स जो है वो 0.4 I x value का है, जो कि डिपेंड कर रहा है इस रेजिस्टेंस से जाने वाले करंट I x पर। देखिए हमको इस क्वेश्चन में सुपरपोजिशन थ्योरम का यूज करना है और हम जानते हैं सुपरपोजिशन थ्योरम में हम क्या करते हैं। यदि हमारे पास दो सोर्सेज हैं तो हम क्या करेंगे, पहली बार में सिर्फ एक सोर्स को लेंगे, बचे हुए सोर्सेज को हम जो इंडिपेंडेंट सोर्सेज हैं उनको स्विच ऑफ कर देंगे, तो वोल्टेज सोर्स को हम शॉर्ट सर्किट करेंगे, डिपेंडेंट सोर्स को हम एज it is रहने देंगे और हम इसके अक्रॉस वोल्टेज निकालेंगे। सपोज इसके अक्रॉस हम वोल्टेज पहली बार में निकालते हैं तो आता है we one. उसके बाद हम क्या करेंगे, हम सिर्फ दूसरे इंडिपेंडेंट सोर्स को लेंगे और पहले इंडिपेंडेंट सोर्स को हम स्विच ऑफ कर देंगे, करंट सोर्स इसलिए इसको हम ओपन कर देंगे और फिर से हम ये वोल्टेज V निकालेंगे। सपोज उसकी वैल्यू आती है V2। तो एक सोर्स को लेने में वोल्टेज आ रहा है V1, सिर्फ दूसरे सोर्स को लेने में वोल्टेज आ रहा है V2। तो यदि दोनों सोर्सेस एक साथ एक्ट करें, मतलब हम इस एक्चुअल सर्किट की बात करें, तो यहां पर जब वोल्टेज हम फाइंड करेंगे तो वो होगा V1 plus V2 के बराबर। तो इसका क्या मतलब है कि जब सिर्फ एक सोर्स एक्ट करता है तब वोल्टेज आता है, यहां का वोल्टेज आता है V1। जब सिर्फ ये वाला सोर्स एक्ट करता है, ये नहीं रहता है, तब यहां का वोल्टेज आता है V2। जब दोनों सोर्स एक साथ एक्ट करते हैं तब जो टोटल वोल्टेज यहां का होगा वो अल्जेब्रिक सम ऑफ V1 और V2 होगा। तो हमको algebraic sum of V1 and V2 करना पड़ेगा, तब हमारा एक्चुअल वोल्टेज भी आएगा सुपरपोजिशन थ्योरम के हिसाब से। चलिए हम इसको स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले हम लोग अपनी स्टेप नंबर वन में क्या करें, स्टेप नंबर वन में हम लोग सिर्फ 4 एम्पियर के करंट सोर्स को कंसीडर करेंगे और जो दूसरा इंडिपेंडेंट सोर्स है 60 वोल्ट का उसको हम लोग शॉर्ट सर्किट कर देंगे। तो देखिए जो हमारा ओरिजिनल डायग्राम था इसमें से इसको हम लोग क्या करेंगे, स्विच ऑफ करेंगे क्योंकि ये वोल्टेज सोर्स है इसलिए उसको शॉर्ट सर्किट कर देंगे और हम लोग सिर्फ इस 4 एम्पियर के करंट सोर्स को कंसीडर करते हुए ये वोल्टेज हम लोग फाइंड करेंगे। डिपेंडेंट सोर्स को हम लोग एज it is circuit में रहने देते हैं। तो देखिए हम लोगों को जो वोल्टेज फाइंड करना था स्टेप नंबर वन में हमने उसको मान लिया है V one, dependent source as it is है, वोल्टेज सोर्स शॉर्ट सर्किटेड है और हम लोग सिर्फ कंसिडर कर रहे हैं करंट सोर्स को। तो हम लोग कैसे निकाल सकते हैं, देखिए यहां पर V1, तो V1 क्या होगा, V1 निकालने के लिए हम लोग क्या करते हैं, अपन लोग मैश एनालिसिस का यूज करते हैं। हम लोग मैश एनालिसिस यूज करेंगे तो देखिए ये एक मैश है, इससे जाने वाला करंट हो जाएगा 4 एम्पियर, ये दूसरी मैश है तो इससे जाने वाला करंट हो जाएगा 0.4 I x, ये वाला करंट, और इस करंट को चलिए हम लोग अज्यूम कर लेते हैं आई। तो हम लोग देख रहे हैं कि सबसे पहले यदि हम लोग इस आई एक्स के बारे में बात करें तो ये आई एक्स क्या है, ये ब्रांच करंट है और ब्रांच करंट जो होगा वो दोनों लूप करंट का अल्जेब्रिक सम होगा। तो कैसे निकलेगा, ये I x is equal to हो जाएगा ये 4 एम्पियर और ये आई दोनों सेम डायरेक्शन में फ्लो हो रहे हैं ऐसा, तो I X is equal to क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा फोर प्लस आई, क्योंकि I current की और फोर करंट की दोनों की डायरेक्शन सेम है आई एक्स के बराबर, तो इसलिए I X is equal to four I हो जाएगा। इसके बाद हम निकालना चाहते हैं ये we one को, तो we one कैसे निकलेगा, तो we one निकलेगा रेजिस्टेंस मल्टीप्लाइड बाय यहाँ से जाने वाला करंट। और करंट कैसा लेंगे, इसमें दो करंट फ्लो रहे हैं, आई और 0.4 आई एक्स, दोनों करंट फ्लो रहे हैं इस ब्रांच में, तो हम लोग लेंगे रिजल्टेंट करंट को ऊपर से नीचे जाने वाला, क्योंकि ऊपर पॉजिटिव और नीचे नेगेटिव है। हम जानते हैं रेजिस्टेंस में पॉजिटिव से नेगेटिव की तरफ करंट फ्लो होता है, तो पॉजिटिव से नेगेटिव की तरफ रिजल्टेंट करंट कितना जाएगा देखिए, तो ये वाला करंट है, ये ऊपर से नीचे आ रहा है, तो वो है 0.4 आई एक्स, और ये I current जो है वो ऐसे नीचे से ऊपर जा रहा है, तो ये हो जाएगा माइनस आई। ये हो जाएगा रिजल्टेंट करंट ऊपर से नीचे की तरफ इस थर्टी ओम रेजिस्टेंस में। इसमें यदि हम लोग मल्टीप्लाई करते हैं रेजिस्टेंस का तो आ जाएगा ये वोल्टेज we one. तो इसका मतलब we one कितना होगा, इसको हम थोड़ा सा और कैलकुलेट करें तो we one is equal to हो जाएगा twelve I X minus thirty I. तो ये हो जाएगा हमारा we one. अब यदि हम लोग आई एक्स और आई की वैल्यू को कैलकुलेट करके यहाँ सब्सटीट्यूट कर दें तो we one की वैल्यू हम बड़े आराम से निकाल लेंगे। तो इसको हम कैसे करेंगे देखिए, तो सबसे पहले अपन क्या करते हैं, यहाँ पर केवीएल अप्लाई करते हैं। यहाँ से हम स्टार्ट करेंगे और एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में रोटेट करेंगे। तो क्या आएगा देखिए, इस लूप से जाने वाला करंट I है, तो यहाँ पर हो जाएगा सबसे पहले टेन आई। फिर यहाँ से जाने वाला करंट कितना है, वो है आई प्लस फोर है, तो ये हो जाएगा twenty into I plus four ampere. यहाँ पर कुछ नहीं है, फिर यहाँ से जब हम ऊपर जाएंगे तो हमको वोल्टेज मिलेगा माइनस we one, तो हम लिख देंगे माइनस we one, ये हो जाएगा is equal to zero. इसको थोड़ा सा और सॉल्व करें तो कितना जाएगा, ten I plus twenty I हो जाएगा थर्टी आई प्लस हो जाएगा एट्टी माइनस we one की वैल्यू यहाँ से पुट कर देते हैं, तो ये हो जाएगा माइनस ट्वेल्व आई एक्स, और ये माइनस और ये माइनस मिलकर के हो जाएंगे plus thirty I is equal to zero हो जाएगा। इसको अपन और सॉल्व कर ले तो ये हो जाएगा sixty I plus eighty minus twelve, और आई एक्स की वैल्यू देखिए हमने ऊपर जो कैलकुलेट की थी ये यहाँ से पुट कर देते हैं, तो ये हो जाएगा four plus I is equal to zero. थोड़ा सा इसको और सॉल्व करें तो ये हो जाएगा माइनस फोर्टी एट, यहाँ पर हो जाएगा माइनस ट्वेल्व आई, तो सिक्सटी माइनस ट्वेल्व आई हो जाएगा forty eight I plus eighty minus forty eight is equal to zero. तो इसका मतलब है I is equal to हो जाएगा, ये हो जाएगा थर्टी टू, उधर जाकर के हो जाएगा minus thirty two divided by हो जाएगा फोर्टी एट, तो ये आ जाएगा minus two by three ampere. तो इस प्रकार से लूप करंट की वैल्यू हम लोगों ने फाइंड कर ली है minus two by three ampere. तो ये वाला करंट हमको मिल गया। अब हमको निकालना है आई एक्स, तो आई एक्स कैसे निकलेगा देखिए, आई एक्स है फोर प्लस आई, तो अपन आई एक्स भी यहीं कैलकुलेट कर लेते हैं। I X is equal to हो जाएगा फोर प्लस आई, और आई की वैल्यू है माइनस टू बाय थ्री, तो कितना हो जाएगा ट्वेल्व माइनस टू मतलब हो जाएगा ten divided by three ampere. तो इस प्रकार से आई एक्स की वैल्यू भी हम लोगों ने कैलकुलेट कर ली। तो हमने आई भी कैलकुलेट कर लिया, आई एक्स भी कैलकुलेट कर लिया। अब देखिए यहाँ पर देखिए we one का हमने फॉर्मूला निकाला था, तो we one upon calculate करते हैं। चलिए, तो we one कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा ट्वेल्व इंटू आई एक्स, तो ट्वेल्व इंटू आई एक्स आ रहा है टेन डिवाइडेड बाय थ्री, उसके बाद क्या है माइनस थर्टी आई, तो माइनस थर्टी इंटू आई की वैल्यू क्या निकाली हमने माइनस टू बाय थ्री, इसको सब्सटीट्यूट कर दे तो कितना आ जाएगा, ये आ जाएगा 120 डिवाइडेड बाय 3 माइनस और माइनस प्लस हो जाएँगे, ये हो जाएगा 20। तो इसका यदि हम लोग टोटल करें तो ये आ जाएगा 40 प्लस 20 मतलब 60 वोल्ट। तो अल्टीमेटली क्या आ गया, अल्टीमेटली हम लोगों ने निकाल लिया V one is equal to sixty volt, मतलब क्या निकाला हमने, इस 30 ओम रेजिस्टेंस के अक्रॉस वोल्टेज स्टेप नंबर 1 में हम लोगों ने कैलकुलेट कर लिया है 60 वोल्ट। तो इस प्रकार से हमारी स्टेप नंबर 1 कंप्लीट हो जाती है। अब चलिए अपन नेक्स्ट स्टेप करते हैं। स्टेप 2 में हम क्या करेंगे, अब हमारा जो दूसरा इंडिपेंडेंट सोर्स है, देखिए ये हमारा नेटवर्क है, इसमें हमारे सेकंड इंडिपेंडेंट सोर्स है, अब हम इसको कंसिडर करेंगे और जो पहला इंडिपेंडेंट सोर्स था उसको स्विच ऑफ कर देंगे क्योंकि करंट सोर्स है इसलिए इसको ओपन सर्किट करेंगे। हमारे इस डिपेंडेंट सोर्स को एज it is रहने देंगे और उसके बाद हम लोग फिर इस 30 ओम रेजिस्टेंस के अक्रॉस वोल्टेज कैलकुलेट करेंगे। तो स्टेप नंबर 2 में हम क्या कर देंगे, इस वोल्टेज को V2 assume कर लेंगे। तो देखिए ये हम लोगों ने डायग्राम बना लिया है, इस 30 ओम रेजिस्टेंस के अक्रॉस वोल्टेज को हमने V2 assume कर लिया है। हमने सिर्फ 60 वोल्ट के वोल्टेज सोर्स को कंसिडर किया है और जो पहला वोल्टेज, जो पहला करंट सोर्स था यहाँ पर 4 एम्पियर का, उसको हम लोगों ने ओपन कर दिया है। अब हम लोगों को निकालना है इस V2 की वैल्यू को। इसको भी हम लोग कैसे निकालेंगे, तो इसको भी अपन लूप एनालिसिस से निकालेंगे। देखिए तो ये हमारा एक, एक लूप है, इसमें जाने वाला करंट कितना होगा, तो यही करंट होगा आई एक्स, क्योंकि ये सबसे किनारे की ब्रांच है तो किनारे की ब्रांच का करंट लूप करंट के बराबर होता है। यहां से जाने वाला कितना करंट हो जाएगा, तो ये जो करंट सोर्स है ये हमको देगा करंट 0.4 आई एक्स का करंट इस लूप में से फ्लो होगा ऐसा। हम फिर से देखें कि V2 कितना होगा। यदि मैं V2 निकालने की कोशिश करूं तो V2 क्या होगा, पॉजिटिव से निगेटिव की तरफ जाने वाला रिजल्टेंट करंट क्या होगा, तो 0.4 I x positive से निगेटिव आ रहा है और ये आई एक्स निगेटिव से पॉजिटिव जा रहा है, तो रिजल्टेंट करंट कितना हो जाएगा, वो हो जाएगा 0.4 I x minus I x हो जाएगा इस रेजिस्टेंस का रिजल्टेंट करंट पॉजिटिव से निगेटिव की तरफ, और रेजिस्टेंस कितना है तो वो है 30, तो मल्टीप्लाई कर दीजिए 30 से तो is equal to हो जाएगा वोल्टेज, मतलब resistance into current is equal to voltage. तो V2 कितना आ जाएगा, यदि हम इसको माइनस करें तो हो जाएगा माइनस जीरो पॉइंट सिक्स, तो ये हो जाएगा eighteen I X minus sign के साथ आ जाएगा, तो V2 की वैल्यू आ जाएगी माइनस एटीन आई एक्स। अब यदि हम आई एक्स इस कंडीशन में कैलकुलेट कर लें तो हम V2 भी बड़े आराम से कैलकुलेट कर लेंगे। तो चलिए हम यहां पर फिर से एक बार केवीएल अप्लाई करते हैं, किरचॉफ्स वोल्टेज लॉ। यहां से अपन स्टार्ट करेंगे और एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में रोटेट करेंगे। तो सबसे पहले हमको मिलेगा प्लस सिक्सटी, मैं अप्लाई कर रहा हूं केवीएल, तो हमको सबसे पहले मिल रहा है प्लस सिक्सटी, फिर यहां पर मिल रहा है टेन ओम का रेजिस्टेंस, करंट है आई एक्स, यहां पर मिल रहा है हमको ट्वेंटी ओम का रेजिस्टेंस, करंट अभी भी है आई एक्स, ये सेम करंट फ्लो हो रहा है देखिए इस लूप में। यहां से हम ऊपर जाएंगे तो हमको मिलेगा माइनस we to, तो हम यहाँ पर पुट कर देंगे माइनस we to और वापस यहां पहुंच जाएंगे, लूप कंप्लीट होगा तो is equal to zero. देखिए सबसे पहले सिक्सटी, फिर टेन आई एक्स, फिर ट्वेंटी आई एक्स, फिर यहां से जाएंगे तो पहले माइनस we to और लूप कंप्लीट हो गया। इसको यदि हम कैलकुलेट करें तो कितना आ जाएगा, देखिए ये तो सिक्सटी ही रहेगा, ये हो जाएगा प्लस thirty I X minus V two की वैल्यू कितनी है, वो है माइनस एटीन आई एक्स। देखिए वी टू हमने निकाला था तो हमने वही पुट कर दिया वी टू की जगह पर minus eighteen I X is equal to zero. इसको कैलकुलेट करें तो क्या आ जाएगा सिक्सटी थर्टी आई एक्स और ये माइनस माइनस प्लस हो जाएगा एटीन आई एक्स, तो ये हो जाएगा plus forty eight I X is equal to zero. तो आई एक्स कितना आ जाएगा, आई एक्स आ जाएगा minus sixty divided by forty eight या हो जाएगा minus five divided by four ampere. इस प्रकार से हम लोगों ने आई एक्स कैलकुलेट कर लिया। यदि इस आई एक्स को हम यहाँ पुट कर दें तो हम वी टू भी कैलकुलेट कर पाएंगे। चलिए वी टू कितना आ जाएगा, वी टू आ जाएगा minus eighteen I X. I X की वैल्यू क्या निकाली हमने, माइनस फाइव बाय फोर, तो ये हो जाएगा माइनस फाइव बाय फोर, तो ये हो जाएगा प्लस नाइन्टी अपॉन फोर। तो इसका मतलब है वी टू कितना आ जाएगा, वी टू आ जा रहा है ट्वेंटी टू पॉइंट फाइव वोल्ट। तो इसका मतलब है स्टेप नंबर टू में हम लोगों ने वी टू कैलकुलेट कर लिया और वी टू क्या था, वी टू वही थर्टी ओम रेजिस्टेंस के क्रॉस वोल्टेज था जिसकी वैल्यू हम लोगों ने क्या फाइंड कर ली है इस बार, इस बार आ गई है ट्वेंटी टू पॉइंट फाइव वोल्ट। तो इस प्रकार से हमारे दोनों स्टेप जो है वो कंप्लीट हो गए हैं। अब हम लोगों को फाइनल रिजल्ट निकालना है। फाइनल रिजल्ट हम कैसे निकाल पाएंगे देखिए, तो हमारे इस डायग्राम में जब हम लोगों ने सिर्फ फोर एम्पियर के करंट सोर्स को कंसिडर किया था तब हमारे इसके वोल्टेज की वैल्यू को हम लोगों ने नाम दिया था वी वन और उसकी वैल्यू आई थी सिक्सटी वोल्ट। और जब हम लोगों ने सिर्फ सिक्सटी वोल्ट के वोल्टेज सोर्स को कंसिडर किया था तब हम लोगों ने निकाला था वी टू, इसके अक्रॉस वोल्टेज को हमने नाम दिया था वी टू और उसकी वैल्यू आई थी ट्वेंटी टू पॉइंट फाइव वोल्ट। ये देखिए हम लोगों ने कैलकुलेट किया था स्टेप टू में। जब हम लोग दोनों सोर्सेस को साथ मिलेंगे तब according to principle of superposition actual voltage जो होगा वो इन दोनों वोल्टेजेस का अल्जेब्रिक सम होगा। और हम लोगों ने दोनों ही केसेस में स्टेप वन और स्टेप टू में क्या निकाला था, वोल्टेज में अपर टर्मिनल को पॉजिटिव और लोअर टर्मिनल को नेगेटिव लिया था, मतलब दोनों ही केस में हमने पोलैरिटी सेम ली थी, इसलिए अल्जेब्रिक सम जो होगा वो डायरेक्ट एडिशन हो जाएगा, ये हो जाएगा इतना। तो इसका मतलब है जो total voltage across thirty ohm resistance आएगा वो आ जाएगा एट्टी टू पॉइंट फाइव वोल्ट। तो ये हो गया हमारा रिक्वायर्ड रिजल्ट जो हम लोगों से पूछा गया था कि हमको वोल्टेज V इस नेटवर्क में फाइंड करना है सुपरपोजिशन थ्योरम से। ये हो गया हमारा कंप्लीट सॉल्यूशन। Thank you.